SS राजा मोली को अपनी बेहतरिन पठकता और निर्देशन के लिए जाना जाता है हाली में SS राजा मोली की मौस्ट अवेड़ेड फिल्म RRR का मोशन पोश्टर टीजर लिच के गया और उसके बाद साउथ सूपरिस्टार रामचरन के जनम दिन पर इस फिल्म का दूसरा टीजर लिच के गया था जिसमें रामचरन के करेक्टर की जलग दिखाए गई है आपको जानकर हैरानी होगी कि इस फिल्म का बजट करीब सारे 300 से 400 करोट रुपे के आसपास है इन दोनी फिल्मों ने बॉक्स ओफिस पर रिकोड़ दोड कमाई की थी लेकिन SS राजामवली ने इन दोनों फिल्मों के अलावा कई ऐसी फिल्में दी हैं जिन्नों ने बॉक्स ओफिस पर जंड़े गाड़ दिये थे फिल्म का बॉक्स ओफिस बजट 1.80 करोड रुपे था और इस फिल्म ने कमाई की थी 12.9 करोड रुपे की फिल्म में जूनियर एंटी आर और गजाला लीड रॉल में नज़राई थे छत्रपती ऐसेस राजामोली की दूसरी फिल्म थी जिसने बॉक्स ओफिस पर अपनी कामयवी के जंडे गार दिये थे इस फिल्म का बजट माच 12.5 करोड रुपे था और इस फिल्म ने कमाई की थी 22 करोड रुपे की फिल्म में लीड रॉल में नज़राई थे बिनेतर प्रबास और एक्टर स्रियासरन इसके अलावा शफी, भानू प्रिया और परदिव राउत को भी इस फिल्म में दिखाये गया था राजा मोली के करियर की यह तीसरी बुलोगबश्टर फिल्म थी जिसे तेलगुवाशा में रिलीज किया गया था यह फिल्म 15 अगस 2007 को रिलीज की गयी थी जिसमें साउथ सूपरिश्टार एंटी आर और प्रिया मनी के अलावा मम्ता मोहन दास, मोहन बाबू और खुश्बो नजर आये थे उस समय इस फिल्म को इतना पसंद किया गया था कि यह फिल्म 205 इस्क्रिंस पर 50 दिन तक और 92 इस्क्रिंस पर 100 दिन तक चली थी इस फिल्म को IMDV ने रेटिंग दी है 7.3 आउट ओफ 10 गी 31 जुलाई 2019 को रिलीज होई फिल्म मकदिरा ने साउट इंडरिस्ट्री में एक नया इतियास बनाये था फिल्म में रामचरण और काजल अगरवाल के अलावा देवगील और शीरी हरी की जबरदस्त एक्टिंग देखने को मिली थी इस फिल्म ने रामचरण को रादो राद सूपनिष्टर बना दिया था इस फिल्म का बजट 75 करोड रुप़े था और फिल्म ने बजट से दो गोना यानि 70 करोड का बॉक्स ओफिस कलेक्शन की बात करें तो इस फिल्म ने एक 150 करोड रुपे कमाई थे फिल्म को आज भी बार बार देखने पर भी आप बोर नहीं होंगे इस फिल्म को IMDW ने रेटिंग दी है 7.6 out of 10 की यह फिल्म रिलीज हुई थी साल 2011 में और इसे डायरेक्ट किया था शिवा ने यह एक एक्षन तमील फिल्म थी जिसका बजट तो 10 करोट रुपे था और इसने बोक्स ओफिस पर कमाई की थी 30 करोट रुपे की इस फिल्म को IMDW ने रेटिंग दी है 5.8 out of 10 की बोलिवूड फिल्म रावडी राठोड भी ऐसे सराजामोली की फिल्म विक्रमार कुडू की ही रिमेक थी इस फिल्म की कहान इतनी शांदार थी कि एक्टर और डायक्टर प्रभूदेवा ने इस फिल्म का हिंदी रिमेक कर एक जुन 2012 को सिनेमा गरों में इसे रिलीज किया इस बार इस फिल्म में बोलिवूड खिलाडी अक्षे कुमार और अब इने तरी सुनाक्षी सीना नजराये थे फिल्म इतनी जबर्दस चली कि बॉक्स ओफिस पर ब्लोगबस्टर साबित हुई और कमाल की बाद तो यह है कि 45 करोड के बजट में बनी इस फिल्म ने उस समय 188 करोड का एक्स्टिमेट कलेक्शन किया था इस फिल्म का IMDV ने रेटिंग दी है 5.7 आउट ओफ 10 इसके बाद साल 2012 में रिलीज हुई बोलिवूड फिल्म सन अफ सर्दार और यह फिल्म भी SS राजामोली की ही तेलगू फिल्म मरियादा रमना की रिमेक थी मरियादा रमना कोमीडी डिरामा फिल्म थी जिसे 1923 में बनी फिल्म ओवर होस्पेटिलिटी से प्रेरित होकर SS राजामोली ने बनाये था इस फिल्म में अभी निता सुनिल और बिनेतरी सुलोनी अस्वानी लीड रोल में नजर आई थी इस फिल्म का भी बोलीवूड में हिंदी रिमेक बनाए गया और इसका नाम रख़ गया सन ओफ सर्दार इस फिल्म में आजे देवगन और सोनाक्षी सिना लीड रॉल में नजराए थे फिल्म का बजट 30 करोड था और इस फिल्म ने बोक्स ओफिस पर कलेक्शन किया था 170 करोड का इस फिल्म को IMDb ने रेटिंग दी है 4 out of 10 की इगा तो सबसे पहले आपको बता दें इगा का अर्थ होता है मक्षी ऐसे सराजामोली निर्देसी इस फिल्म को 6 जुलाई 2012 को तमिल और तेलगू दो बाशाओं में रिलीज किया गया था यह एक एक्शन फैंटेसी फिल्म थी जिसमें सुधिप नानी और सामनता रूत प्रभूल लीड रॉल में नज़र आये थे फिल्म की कहानी एक पिता द्वारा अपनी वेटी को बताई गई एक सोते समी की कहानी की रूप में है जिसमें एक लड़की के दो लवर होते हैं जिनमें एक द्वारा दूसरे की हत्या कर दी जाती है और उसका एक मक्षी की रूप में पुनरजनम होता है और वो आपनी मोद का बता देनी की कोशिश करती है इस फिल्म का बजट 35 करोड रुपे था जबकि इस फिल्म ने कमाई थे 103 करोड रुपे फिल्म को IMDV ने रेटिंग दिये 7.7 आउट ओफ 10 की इसके बाद 10 जुलाई 2015 को फिल्म बाहुबली दे बिगिनिंग को तमिल तेलुकु सहित मलियालम और हिंदी बाशा में डब कर रिलीज किया गया फिल्म में प्रवास सही, तमना बाटिया, अनुष्णा सेटी और राना दगुबती को लीड रॉल में दिखाया गया था यह फिल्म एक्टर प्रवास और डाइरेक्टर S.S. राजा मॉली के लिए बोलीवूड में में मिल का पत्तर साबित हुई इस फिल्म के जरे S.S. राजा मॉली ने दिखाय दिया कि एंडियन सिनेमा में इन से बढ़कर निर्देशक कोई नहीं हो सकता फिल्म का वजट एक सफसी करोट रुपे था जबकि इस फिल्म ने 650 करोट रुपे की कमाई कर सबको चोका दिया था इस फिल्म को IMDV ने रेटिंग दी है 8.1 out of 10 बाहुबली दा बिगिनिंग के एंडिंग अग जबर्दस सस्पेंस के दाथ छोड़ी गई पर करीब डेट साल बाद यानि 28 सप्रेल 2017 को फिर से सेम वही स्टार कास्ट के साथ इस फिल्म का दूसरा पार्ट यानि बाहुबली टू रिलीज किया गया बाहुबली के फैन इस कहानी के सस्पेंस को जानने के लिए चुकते जिसके कराण इस फिल्म की लोगप्रिता इतनी बड़ी कि इस फिल्म ने इंडियन बॉक्स अफिस पर कमाई के मामले में अब तक के सारे रिकोर्ड तोड़ दिये यह फिल्म 250 करोड रुपे के बजट से बनी थी और इंडिया में इस फिल्म ने करीब 1429 करोड और वर्डवाइड 1810 करोड रुपे का कलेक्शन किया था इस फिल्म को IMDb ने रेटिंग दी है 8.2 आउट ओफ 10 आपने इन फिल्मों में से कौन-कौन सी फिल्में देखी है और और कौन-कौन सी फिल्में आपको अच्छी लगी कमेंट में जरूर बताना आगे यसी इंट्रेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना और बैल आइकन दबाना बिलकुल मत पूलना मिलता है नेक्स्ट वीडियो के साथ तब तक के लिए